हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में ग्रीन vegetable pulao kaise banaye जाता है। ये खाना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होता है। और हम डेली ऑफिस या बच्चों के स्कूल के लिए टिफ़िन तैयार करते हैं तो सोचते हैं यार कौन सी दाल सब्जी बनाएं, तो इस pulao को आप टिफ़िन में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसको खाने के लिए ना आपको दाल की ज़रूरत पड़ेगी ना ही सब्जी की ज़रूरत पड़ेगी। और इसके साथ में चटपटा सा प्याज का रायता बना के तैयार करेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा फ्रेश मिंट लिया है, इसको ग्राइंडर जार में डाल देते हैं। इसके साथ में आपने हरा धनिया लेना है, जितना मिंट लेना है उससे डबल आप हरा धनिया का यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ में हरी मिर्च डालेंगे, इसमें पाँच से छः आपने इसमें हरी मिर्च डाल देनी है। बच्चों के लिए बना रहे हैं, मिर्च का यूज़ आप थोड़ा सा कम कर सकते हैं। और थोड़ा सा आपने फ्रेश पालक लेना है, अच्छी तरह से धो के उसको भी डाल देना है। और साथ में आपने इसमें थोड़ा सा अदरक ऐड करना है। इसके साथ में लहसुन डालेंगे, अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं इसको स्किप कर सकते हैं। दस से बारह कलियाँ आप लहसुन की डाल दीजिए। थोड़ा सा आपने इसमें ठंडा पानी डालना है और इसके साथ में तीन से चार क्यूब आपने बर्फ़ के डालने हैं। बर्फ़ डालने से क्या होता है, जो हमारा जो पेस्ट है ना एकदम ग्रीन कलर में रहता है, इससे कलर ख़राब नहीं होता है। तो ये देखिए एकदम फाइन पेस्ट आपने बना लेना है। तो इस पेस्ट से ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा आपके pulao में। और इसके साथ में यहाँ मैंने एक बाउल लिया है, इसमें आधा के जी बासमती राइस लेंगे। लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस का यूज़ किया यहाँ पे मैंने। चावलों को आपने अच्छी तरह से दो से तीन पानी से धो लेना है ताकि इनके बाहर से डस्ट वगैरह लगी हो ना अच्छी तरह से निकल जाए। धोने के बाद आपने चावलों को ना भिगोना है यहाँ पे। अगर आपने एक बाउल चावल का लिए दो बाउल भिगोने के लिए पानी के डाल दीजिए। कम से कम तीस मिनट तक आपने इनको भिगो के रखना है। और यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, उसमें एक छोटा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। आप ऑयल की जगह देसी घी का यूज़ कर सकते हैं। साथ में आपने चार से पाँच क्यूब बटर के डालने हैं इसमें। अगर आपके पास बटर ना हो इसमें देसी घी ऐड कीजिए। थोड़े से खड़े मसाले, दो तेज पत्ता, बड़ा टुकड़ा आपने दालचीनी, एक स्टार एनिस डालने हैं आपने, छोटे दो टुकड़े आपने इसमें जावित्री ऐड करने हैं। पाँच से छः आप इसमें लौंग डाल दीजिए, एक बड़ी इलायची, पाँच से छः आपने छोटी इलायची डालनी है। तो ये जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाले मसाले हैं ना उनका आपने यूज़ करना है। इनसे pulao में अच्छी खुशबू आएगी और टेस्ट भी बहुत ही बेहतरीन आएगा। मसालों को थोड़ा सा पकने दीजिए। इसके बाद आपने इसमें स्लाइस कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है। तो एक बड़ा प्याज लिया था जिसको मैंने स्लाइस काट के ऐड किए। यहाँ पे गैस की फ्लेम हाई करेंगे। हाई फ्लेम में आपने प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज का जो कलर है लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो ये देखिए आप देख सकते हैं प्याज का कलर यहाँ पे लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसमें से आधा प्याज आपने निकाल के साइड में रख लेना है। इसका यूज़ हम गार्निशिंग में करेंगे। और ये देखिए प्याज जैसे पक जाए, इसके बाद आपने इसके अंदर वो पेस्ट ऐड कर देना है जो पेस्ट हमने बना के रखा था। अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डालना है क्योंकि इसी पेस्ट के अंदर हमने अदरक और लहसुन भी ऐड किया है। यहाँ पे गैस की फ्लेम हाई करेंगे। हाई फ्लेम में आपने इस पेस्ट को तब तक पकाना है जब तक ये पकने के बाद अच्छी तरह से घी ना छोड़ते। यहाँ पे ऊपर से कवर कर दीजिए। कवर नहीं करेंगे ना बहुत ही अच्छी छींटे मारेगा पेस्ट, आपकी गैस भी गंदी हो सकती है वहाँ पे।
और ये देखिए जैसे आपका पेस्ट थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा फिर ये छींटे मारना बंद कर देगा। इसको थोड़ी देर आप भून लीजिए यहाँ पे। अगर आप इस पेस्ट को हाई फ्लेम में पकाएंगे तो पाँच मिनट में ही अच्छी तरह से पक जाता है। एक चम्मच भर के इसमें नमक डाल दीजिए और इसके साथ में अपने मसाले ऐड करने, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच आपने इसमें जीरा पाउडर डालना है। इसके साथ में आपने आधा चम्मच रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड करनी है। कसूरी मेथी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देगी इस pulao के अंदर। अच्छी तरह से मसालों को भी मिक्स कर लेते हैं। मसालों को मिक्स करने के बाद आपने इसमें वेजिटेबल ऐड करनी है, तो आधा कप आपने इसमें बीन्स ऐड करनी है। देखिए छोटे छोटे क्यूब्स में काट के डालनी है आपने सब्जियां। इसके साथ में आधा कप आप इसमें गाजर डाल दीजिए। थोड़ी सी अगर आप इसमें गोभी डालना चाहें तो गोभी भी डाल सकते हैं। अच्छी तरह से सब्जियों को भी मसाले के साथ मिक्स कर लेते हैं और ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है सब्जियों को, क्योंकि सब्जियों को अगर आप ज़्यादा भूनेंगे तो ये सब्जियां ओवर कुक हो जाती हैं। सिर्फ देखिए मिक्स करना है। इस बाउल से मैंने चावल लिए थे, पानी कितना डाला है, मेन दिक्कत होती है pulao में पानी डालने की। तो ये देखिए एक बाउल मैंने पानी का ऐड कर दिया है और ये दूसरा बाउल भी डाल दिया मैंने पानी का। तो आप कोई भी चावल बनाते हैं, अगर आपने एक कप चावल लिए होंगे तो दो कप आपने इसमें पानी ऐड करना होता है। अच्छी तरह से सब्जियों को भी मिक्स कर लेते हैं दोबारा से, ऊपर से कवर कर दीजिए। हाई फ्लेम में बॉयल आने तक का वेट करेंगे। जैसे बॉयल आ जाएगा ना, इसके बाद आपने साथ साथ में इसमें चावल ऐड कर देने हैं। सब्जियों को ज़्यादा पकाना नहीं है और थोड़े से हरे मटर भी डाल देते हैं। फ्रोज़न मटर का मैंने यूज़ किया है। और ये देखिए चावलों का जो पूरा पानी है आपने अच्छी तरह से निकाल देना है। चावलों के अंदर ना पानी नहीं रहना चाहिए। अगर इनके अंदर पानी रह गया ना तो आपका pulao ना अच्छा खिला खिला नहीं बनेगा, वो गीला हो सकता है। तो ये देखिए पूरे के पूरे राइस मैंने यहाँ पे ऐड कर दिए हैं और चावलों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। कभी भी आप चावल पानी में बॉईल करने के लिए डालते हैं ना, एक बार उनको ना हिलाना जरूर है पलटे से, नहीं तो उनके ना लम्स बन जाते हैं। ऊपर से कवर कर देते हैं। हाई फ्लेम में बॉयल आने तक का वेट करेंगे। तो कितना टाइम लगेगा इसको बॉयल आने में, लगभग दो मिनट में आपके जो चावल हैं प्रॉपर उबलना शुरू हो जाएंगे। देखिए आप देख सकते हैं। इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम कर देनी है और मीडियम फ्लेम में आपने चावलों को कम से कम तीन से चार मिनट तक यहाँ पे पकने देना है। तो ये देखिए मुझे चावलों को पकाते हुए टोटली पाँच मिनट हो चुके हैं। दो मिनट मैंने पहले राइस को पकाया था, तीन मिनट मैंने राइस को बाद में पकाया है। और जिनका मॉइस्चर है, जिनमें पानी हमने ऐड किया है, वो कम होना शुरू हो चुका है और चावलों में जो लेंथ है वो भी आना शुरू हो चुकी है। नमक मिर्ची चेक कर लीजिए, अगर आपको कुछ कम लगे तो ऐड कर सकते हैं। इस टाइम में मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो थोड़ा सा नमक मैंने इसमें और ऐड किया है, क्योंकि नमक जो है pulao में बराबर होना चाहिए। नमक कम रहेगा pulao फीका फीका लगेगा खाने को। और ये देखिए फिर से ऊपर से दो मिनट के लिए कवर कर देते हैं। तो यहाँ मुझे pulao को पकाते हुए टोटली सात मिनट हो चुके हैं। इसके बाद आपने एक बार कवर हटाना है और ये देखिए इसके बाद जो चावलों के अंदर पानी रहेगा ना वो बिल्कुल कम हो जाएगा। और चावलों को आपने हल्का सा ना हिला भी देना है। देखिए बिल्कुल आराम से हिलाना है क्योंकि चावलों में अच्छी लेंथ आ चुकी है। ज़्यादा पलटी करेंगे चावल टूट जाते हैं। ऊपर से कवर कर दीजिए, फॉइल पेपर से या किसी पेपर से अच्छी तरह से कवर करना है। ऊपर से देखिए कढ़ाई का ढक्कन लगा देते हैं और अच्छी तरह से इनको बंद कर देते हैं। दम लगाना है, इससे आपके चावलों में लेंथ भी आएगी, सॉफ्टनेस भी आएगी। और ये देखिए, आपने एक मोटा सा तवा लेना है रोटी बनाने वाला, उसके ऊपर आप pulao को रख दीजिए और आठ से दस मिनट तक pulao को लो फ्लेम में पकने दीजिए। तब तक रायता बना के तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे आपने 150 ग्राम दही लेना है और दही को आपने अच्छी तरह से बिस्कर की सहायता से फेंट लेना है, अच्छी तरह से बीट कर लेना है। देखिए इस तरह से, ताकि दही के जो लम्स हैं वो खत्म हो जाए। इसके बाद आपने इसमें थोड़ा सा स्लाइस कटा हुआ प्याज ऐड करना है, साथ में थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ऐड कर देते हैं और इसके साथ में आपने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड करना है। थोड़ा सा हम इसमें नमक ऐड करेंगे और अच्छी तरह से इन सबको आपने मिक्स कर लेना है। तो ये जो हम इसमें लंबा लंबा कटा हुआ प्याज ऐड करते हैं, जब आप इस रायते को pulao के साथ खाएंगे ना तो आप टेस्ट देखिएगा, कच्चा सा प्याज का टेस्ट आता बहुत ही बेहतरीन आता है। तो इस तरह से आप दो मिनट में pulao के साथ ये रायता बना के तैयार कर लीजिए। अब हम pulao चेक कर लेते हैं। यहाँ पे दस मिनट हो चुके हैं, गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए और इस pulao को कम से कम पाँच मिनट तक आप थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। यहाँ मैंने पैन लिया है, एक क्यूब उसमें बटर का ऐड करेंगे और बटर के अंदर आपने थोड़े से क्यूब पनीर के ऐड करने हैं। पनीर को थोड़ा सा ना बटर के साथ पका लेते हैं और जैसे आपके पनीर में हल्का सा कलर आना शुरू हो जाएगा, इसके बाद आपने इसमें थोड़े से ड्राई नट्स ऐड करना है, जैसे कि काजू और आलमंड, और इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और मीडियम फ्लेम में आपने इनको भी थोड़ी देर पका लेना है ताकि इनमें अच्छा क्रंच आए। थोड़ा सा आपने इसमें नमक ऐड करना है और थोड़ा सा आप इसमें हल्दी पाउडर स्प्रिंकल कर दीजिए ऊपर से, अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो देखिए पनीर के बाहर से अच्छा कलर आ चुका है और जो काजू और बादाम डाले हैं वो भी अच्छे क्रंची हो चुके हैं बाहर से। इसके बाद आपने गैस की फ्लेम बंद कर देनी है और इसके बाद pulao का ढक्कन हटाना है आपने ऊपर से। तो ये देखिए कि जो हमारा pulao है बहुत ही खुशबूदार pulao बन के तैयार हो चुका है। आपने इसके ऊपर काजू बादाम और पनीर डाल देना है और इनको आपने pulao के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ऊपर से आप पनीर काजू बादाम डालेंगे ना, पनीर भी सॉफ्ट रहेगा, काजू और बादाम के अंदर अच्छा क्रंच रहेगा। तो ये हमारा हेल्दी ग्रीन vegetable pulao बन के तैयार हो चुका है। और जब आप पलटे से चावलों को पलटी करेंगे ना तो साइड से पलटे से चावल निकालने, देखिए इस तरह से बीच में नहीं पलटा चलाना है, हल्की सी हवा लगेगी आपके चावल ना एकदम खिले खिले हो जाएंगे। देखिए इस तरह से लास्ट में आपने इसके ऊपर ब्राउन प्याज और हरे धनिया की गार्निशिंग कर देनी है।